जनपत संबल की चंदोसी निवासी व्यापारी के साथ जोया में टोल प्लाजा पर हुई धोखा दड़ी एक बार नगत पैसे देने के बाद फास्ट टैक के जरीये काटे पैसे जनपत संबल की चंदोसी में घंटा घर पर रहने वाली व्यापारी योगेश गोल्डन के साथ अमरोहा जनपत के जोया में बने टोल प्लाजा पर सरवर ना आने की बात कहकर करमचारी ने 40 रुपए नगत वसूल कर लिए ले कुछ देर बात उनके पास मोबाइल पर मैसीज मैसीज आया कि उनके खाते से फास्टेक से 140 रुपए की कटोती की गई जब उन्होंने लोट कर इस बात की शिकायत उच अधिकारियों से की तो उनके समस्या का समाधान नहीं किया गया इस विशय में व्यापारी योगेश ने बताया कि इस तरह की हरकतों से अधिकारी और क एक बार नरोरा बेलोन के पास में जो टोल पड़ता है वहां हो करके मैं जा रहा था उन्होंने मुझे से का कि हमारी इस समय नेटवरक नहीं आ रहा है मशीन कामें नहीं कर रही है आप नगत भुकतान करो आने जाने का मैंने वहां 90 रुपे दे दिये उन्होंने 90 रुपे पिच्चान मुझे दिये उन्हों लिए और ले करके मेरे रसीद काड़ी उसके बाद जा मैं लोट करके दिल्ली से आया तो लोट के आचे मैं मैं रसीद दिखाई तब भी उसके बाद भी 60 रुपे फिर दुबारा मेरे ऑनलाइन के द्वारा कट गए मैंने आ करके मैं रुपे डाले तो साथ फर्वरी को मुझे बता रहा है कि साफ आपके 300 रुपे हम पर नहीं आये जबकि मेरे पाद फिरूस है मैं स्कीन सोट देने को तहीं हूँ और मैं शिकायद भी कर चुका हूं संबंदित अधकारियों को करमचारियों को आज तक कोई सुनवाई न मुझे दो दिन बात पता लगी कि 150 रुपे जो या टोल पिला जापा का एक मेसेज आया कि आप से काट जा रहा है 40 रुपे का टोल 105 का को हिसा भी नहीं बनता है मैं तीनों शिकायते कर चुका हूं जो अभी तक कोई समादान नहीं हुआ है यह भारत सरकार के जो नए कार है बढ़िया कारे की जो उनको ठेंगा देखा रहे हैं यह अधिकारी यह करम्चारी लोग हमको जो नुकसान हमाएं दुहुराय खातेकर प्रोड़े और को शाटियों को एसा लग रहा है मेरे कही साथियों नहीं मुझे बताया कि इस तरह की गटनाय हो रही है किसी की गाड़ यह सब करमचारी और अधिकारी के मिली भगत से हो रहे हैं या तो ठेकेदार हो इसके या यह जो प्रसासनिक लोग है वह हो जो भी है यह गलत हो रहा है और मैं इसके खलाफ अबाज उठाँ हुआ मैं मानि मोदी जी से मन्य संबंदित मंत्राले मन्य गड़गरी जी से भी प्रेकी पुन्रावेत्ती नाहों इस गड़्डराव को रूखा जाओ